भगवान राम जी की नगरी अयोध्या के प्रमुख धार्मिक स्थलों में से एक हनुमान गढ़ी मंदिर हनुमान जी को समर्पित एक मंदिर है, जिसका अपना एक अलग धार्मिक महत्व है। यह मंदिर एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। मंदिर तक पहुँचने के लिए श्रद्धालुओं को छिहत्तर सीढ़ी चढ़कर जाना होता है। हनुमान गढ़ी मंदिर में स्थित हनुमान जी की मूर्ति भक्तों का स्वागत करती है, जहां हिंदू धर्म के लोग बड़ी संख्या में इस मंदिर की यात्रा करने के लिए आते हैं और हनुमान जी के दर्शन करने के साथ ही अपने पापों से मुक्ति के लिए भी प्रार्थना करते हैं। हनुमान गढ़ी के बारे में मान्यता है कि यहाँ आने वाले जो भी भक्त सच्चे दिल से मनोकामना करते हैं, उनकी इच्छाओं को भगवान अवश्य पूरा करते हैं। यदि आप भी अपने परिवार या दोस्तों के साथ अयोध्या के पवित्र स्थल हनुमान गढ़ी मंदिर घूमने जाने की योजना बना रहे हैं तो मंदिर की यात्रा से जुड़ी पूरी जानकारी बता दें। हनुमानगढ़ी मंदिर का इतिहास कई सौ वर्षों पहले का माना जाता है। बता दें, हनुमानगढ़ी मंदिर का निर्माण दसवीं शताब्दी में अवध के नवाब शुजाउद्दौला द्वारा करवाया गया था और मुस्लिमों द्वारा मंदिर को विनाश से बचाया था। मुसलमानों ने सोचा कि हनुमानगढ़ी को एक मस्जिद के ऊपर बनाया गया है, इसीलिए उन्होंने मंदिर को तोड़ने का कई बार प्रयास किया था। इतिहासकार सर्वपल्ली गोपाल की माने तो 1855 का विवाद बाबरी मस्जिद राम मंदिर स्थल के लिए नहीं बल्कि हनुमानगढ़ी मंदिर के लिए था। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब रावण पर विजय प्राप्त करने के बाद भगवान राम अयोध्या लौटे तो हनुमान जी यहाँ रहने लगे, इसलिए इसका नाम हनुमानगढ़ या हनुमान कोट रखा गया और यहीं से हनुमान जी रामकोट की रक्षा करते थे। भगवान राम की भूमि होने के नाते अयोध्या राम और हनुमान दोनों को समर्पित विभिन्न हिंदू त्योहार मनाती है। अयोध्या में उत्सव की अत्यधिक भावना के साथ मनाए जाने वाले मुख्य त्योहार रामनवमी, रामलीला, दिवाली, दशहरा और हनुमान जयंती हैं। दीपावली दशहरा अमावस्या की रात के आधार पर अक्टूबर या नवंबर में मनाया जाता है। रामनवमी और हनुमान जयंती अप्रैल में मनाई जाती है। विभिन्न हिंदू त्योहारों की अवधि के दौरान मंदिर को रोशनी से सजाया जाता है और इन त्योहारों के मौसम में एक पहाड़ की चोटी पर बसा मंदिर बिल्कुल आश्चर्यजनक और मनमोहनीय प्रतीत होता है। मंदिर में देवता के दर्शन करते समय ध्यान रखें और दुर्घटनाओं से सावधान रहें क्योंकि मूर्ति विशाल और भारी है। बता दें, मंदिर परिसर में कूड़ा फेंकना अपराध है, इसलिए परिसर में कूड़ेदान से बचें। मंदिर के अंदर फोटोग्राफी की अनुमति नहीं है, इसलिए मंदिर में फोटोग्राफी ना करें। हनुमान गढ़ी की यात्रा में पानी की बोतलें और खाने की चीजें अपने साथ अवश्य लेकर जाएं।
अयोध्या का लोकप्रिय धार्मिक और पर्यटक स्थल हनुमान गढ़ी मंदिर श्रद्धालुओं के घूमने के लिए प्रतिदिन सुबह पाँच दशमलव शून्य शून्य बजे से देर रात तक खुला रहता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, मंदिर की पूर्ण और सुखद यात्रा के लिए दो माइनस तीन घंटे का समय अवश्य निकालें। आपकी जानकारी के लिए बता दें, मंदिर में श्रद्धालुओं का प्रवेश बिल्कुल निःशुल्क है। यहाँ आप बिना किसी शुल्क के हनुमान जी के दर्शन कर सकते हैं। यदि आप अपने परिवार या दोस्तों के साथ अयोध्या के पवित्र धार्मिक स्थल हनुमान गढ़ी मंदिर घूमने जा रहे हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अयोध्या में हनुमान गढ़ी मंदिर के अलावा भी अन्य प्रसिद्ध और लोकप्रिय स्थल मौजूद है, जिन्हें आप अपनी हनुमान गढ़ी मंदिर की यात्रा के दौरान अवश्य घूम सकते हैं, जो वास्तव में देखने लायक है। राम जन्मभूमि, त्रेता के ठाकुर मंदिर, कनक भवन, मोती महल, गुलाब बारी, बहू बेगम की समाधि, सीता की रसोई मंदिर, नागेश्वरनाथ मंदिर, तुलसी स्मारक भवन संग्रहालय, दशरथ भवन, गुप्तार घाट। अगर आप भगवान राम के जन्म स्थान अयोध्या घूमने जाने की योजना बना रहे हैं तो बता दें कि वैसे तो यहाँ पूरे साल मौसम बहुत सुहावना रहता है, लेकिन फिर भी हनुमान गढ़ी मंदिर अयोध्या की यात्रा का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से दिसंबर के बीच है, क्योंकि इस समय मौसम काफ़ी ठंडा होता है और ज़्यादातर उत्सव भी इन्हीं महीनों में पड़ते हैं। अगर आप अयोध्या जाने की योजना बना रहे हैं तो बता दें कि अयोध्या सीधे मार्ग से देश के प्रमुख शहरों से काफ़ी कम जुड़ा है, लेकिन आप अगर उत्तर प्रदेश में हैं तो आसानी से अयोध्या की यात्रा कर सकते हैं। अयोध्या में अपना कोई हवाई अड्डा नहीं है, लेकिन यहाँ पर रेलवे स्टेशन उपलब्ध है। उत्तर प्रदेश के अन्य प्रमुख शहरों से अयोध्या के लिए बसें भी आसानी से उपलब्ध हैं।